हेलो स्टूडेंट्स, तो Heredity and Evolution वाला जो चैप्टर है उसमें इवोल्यूशन टॉपिक तो आपका कट हो गया है, लेकिन जो Heredity टॉपिक है उसमें जो मेंडल्स का लॉ है, law of inheritance of trait, most important है और ये जो है एग्जाम हमेशा, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आते हैं। सो इसका जो ये इनहेरिटेंस ऑफ ट्रेट्स है उसको हम पढ़ेंगे कि ट्रेट्स मतलब बेसिकली होता है करेक्टर्स, कि किस तरह से जो करेक्टर्स हैं या फिर ट्रेट्स हैं इनहेरिट हुए हैं अपने पेरेंट्स से ऑफ स्प्रिंग के अंदर यानी कि चाइल्ड के अंदर। सो फ्रेंड्स, ये हैं हमारे ग्रिगोर जॉन मेंडल, क्योंकि उन्होंने इनहेरिटेंस पर वर्क किया है, जेनेटिक्स पर वर्क किया है, पीस के ऊपर बेसिकली वर्क किया है, तो इसलिए इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स भी कहते हैं या फिर फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स भी कहते हैं। बेसिकली इन्होंने क्या किया, उन्होंने पीस उठाई, मटर पर इन्होंने एक्सपेरिमेंट करना शुरू करा, इसके ट्रेट्स पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू करा। तो बेसिकली ट्रेट्स होते क्या हैं, इस ट्रेट होते हैं करेक्टर्स जो कि इनहेरिट हुए हैं पेरेंट्स से अपने चाइल्ड के अंदर ही, चाइल्ड होता है ऑफस्प्रिंग के अंदर। तो ये इस तरह से इन्होंने टोटल सेवन ट्रेट्स पर वर्क किया, सेवन ट्रेट्स को अच्छे से फॉलो किया कि किस तरह से ये जो ट्रेट्स हैं या फिर करेक्टर हैं अपने पेरेंट प्लांट से अपने चाइल्ड प्लांट में या फिर ऑफस्प्रिंग प्लांट में ट्रांसफ़र हुए हैं, इनहेरिट हुए हैं। तो जैसे कि पहला ट्रेट उन्होंने हाइट लिया, इसकी दो फॉर्म है, एक तो टॉल प्लांट लिया और एक शॉर्ट प्लांट लिया। इसी तरह से सेकंड ट्रेट उन्होंने सीड शेप लिया, इसकी भी दो फॉर्म है, एक तो राउंड और एक रिंकल्ड, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने थर्ड जो है ट्रेट लिया वो है सीड कलर, एक येलो कलर का सीड लिया और एक ग्रीन कलर का सीड लिया। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये जो जितने भी हम लोग बात कर रहे हैं ट्रेट्स की, सीड कोट कलर, ये जितने भी ट्रेट्स हैं इसके दो फॉर्म हैं, जैसे कि ग्रीन कलर का कोट होता है और एक वाइट कलर का कोट होता है। इसी तरह से पॉड शेप उन्होंने लिया, पॉड कलर लिया ग्रीन और येलो, और उन्होंने सेवन्थ ट्रेट लिया फ्लावर की पोजीशन कैसी है पी प्लांट पे, एक्सियल है या टर्मिनल है। तो यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो दो फॉर्म है वो होती हैं डोमिनेंट फॉर्म और एक रिसेसिव ट्रेट, ठीक है। तो जो डोमिनेंट ट्रेट और रिसेसिव ट्रेट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। टॉल, राउंड, येलो, ग्रीन जो ऊपर वाले पोर्शन है ये सारे डोमिनेंट ट्रेट्स हैं, यानी कि इनके अंदर ज़्यादा पावर है अपने आप को एक्सप्रेस करने की। डोमिनेंट जो है आपको नाम से ही पता चल रहा है कि अगर डोमिनेंट ट्रेट कहीं पर होगा तो वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, अगर उसके सामने रिसेसिव ट्रेट होगा तब भी, ठीक है। तो डोमिनेंट और रिसेसिव अगर दोनों एक साथ होंगे तो डोमिनेंट ट्रेट अपने आप को ज़्यादा अच्छे से एक्सप्रेस करेगा। रिसेसिव ट्रेट कब एक्सप्रेस करेगा, जब सिर्फ और सिर्फ रिसेसिव ट्रेट वाले करेक्टर ही होंगे चाइल्ड के अंदर। जैसे कि एग्जांपल आप समझ रहे हैं, यहाँ पे तीन तरह के प्लांट हैं, टॉल प्लांट और एक शॉर्ट प्लांट। तो शॉर्ट प्लांट अपने आप को तभी एक्सप्रेस करेगा जब दोनों करेक्टर उसके रिसेसिव वाले होंगे, यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी। अगर स्मॉल टी और कैपिटल टी भी होगा तब भी प्लांट जो है हमारा टॉल ही होगा, क्योंकि इसके अंदर डोमिनेंट ट्रेट कैपिटल टी आ रहा है जो इसके अंदर ज़्यादा एक्सप्रेस करने की पावर है अपने आप को। इसी तरह से सीड कलर, अगर येलो कलर का सीड है, दोनों एक भी करेक्टर अगर कैपिटल वाई है तो येलो कलर का सीड होगा, लेकिन अगर दोनों ही करेक्टर, दोनों ही allele small Y small Y होंगे तो हमें ग्रीन कलर का सीड मिलेगा। तो यहाँ पे आप एक चीज़ और समझें कि इनको बोलते हैं allele, capital T small T capital Y small Y, ये सब होते हैं एलीली, ठीक है, A double L E L E allele होते हैं। तो इन एलीली को अगर हम कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं तो ये डोमिनेंट ट्रेट को फॉलो करता है, ठीक है। तो dominant allele is denoted by capital letter और recessive allele is denoted by small letter. तो जैसे कि स्मॉल वाई वाई है तो ये रिसेसिव एलीली है, ठीक है। इसी तरह से कैपिटल वाई और स्मॉल वाई है तो कैपिटल वाई डोमिनेंट एलीली है और स्मॉल वाई रिसेसिव एलीली है, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं क्रॉसिंग। तो मेंडल ने क्या किया, उसने एक टॉल प्लांट लिया और एक शॉर्ट प्लांट लिया और उसको क्रॉस करवाया। तो उसने अपने रिजल्ट में देखा कि जितने भी प्लांट हुए हैं, ऑफ स्प्रिंग प्लांट हुए हैं, यानी कि चाइल्ड प्लांट हुए हैं, वो सारे ही टॉल हुए हैं, यानी कि उन सब में कैपिटल टी और स्मॉल टी था, जिस तरह से आपको इस फिगर में दिख रहा है। तो ये तो ओवरव्यू है जैसे कि आपकी NCERT में दिया हुआ है। अब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे इस डायग्राम के थ्रू। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मदर और फादर, एक उसने टॉल प्लांट लिया जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, एक उसने शॉर्ट प्लांट लिया। कैप जो टॉल प्लांट है उसके अंदर जीनोटाइप है कैपिटल टी टी, और जो, अम, दूसरे पेरेंट से मिला है शॉर्ट प्लांट जो है वो है स्मॉल टी टी, यानी कि ड्वार्फ प्लांट है। तो यहाँ पे आपको जीनोटाइप समझना बहुत ज़रूरी है, कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी। तो यहाँ से हमें क्या मिला, हमें गैमेट्स मिले कैपिटल टी और स्मॉल टी, जिसको उसने आपस में क्रॉस करवाया, और जो ऑफ स्प्रिंग्स आए वो आए कैपिटल टी स्मॉल टी। क्योंकि इस ऑफ स्प्रिंग के अंदर कैपिटल टी है जो कि एक डोमिनेंट एलीली है, इसलिए जो ऑफ स्प्रिंग्स के जितने भी प्लांट्स थे वो सारे ही टॉल निकले। तो यहाँ से आपको समझ में आएगा किस तरह से इसको बोलते हैं एफ वन, एफ वन यानी कि एफ वन जीनोटाइप है कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी कि एफ वन यानी कि फर्स्ट जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन आपसे निकालने को पूछी जाती है तो आप इस तरह से निकालेंगे। टॉल प्लांट आपको समझ में आ गया कि ये जो प्लांट है ऑफ स्प्रिंग के वो टॉल क्यों हुए, क्योंकि इसके अंदर एक कैपिटल टी है यानी कि डोमिनेंट एलीली है, जिसके अंदर ज़्यादा पावर है अपने आप को एक्सप्रेस करने की, ठीक है। अब कुछ टर्म है जीनोटाइप, यहाँ पे आपको जीनोटाइप समझ में आ गया होगा, जब हम एलीली के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं तो वो जीनोटाइप होता है। फिनोटाइप यानी कि फिजिकल स्ट्रक्चर, कि वो टॉल है या उसका कलर कैसा है तो वो फिनोटाइप हो गया। गैमेट्स आपको पता है क्या होते हैं। एफ वन जीनोटाइप आपसे पूछा जाता है क्या होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी, और एफ वन यानी कि फर्स्ट जनरेशन का फिनोटाइप क्या होगा, फिजिकली वो कैसे दिखेंगे, तो वो टॉल दिखेंगे या शॉर्ट दिखेंगे, तो वो टॉल दिखेंगे। तो जितने भी एफ वन जनरेशन है, फर्स्ट जनरेशन के जितने भी प्लांट्स हैं वो सारे ही टॉल दिखेंगे आपको, टॉल प्लांट्स होंगे सारे। तो अब ये तो हो गई एफ वन जनरेशन यानी कि फर्स्ट जनरेशन की बात। अब उसने करा एफ टू जनरेशन, यानी कि जो हमें फर्स्ट जनरेशन में प्लांट मिले थे उसने उन प्लांट को उठाया और आपस में क्रॉस किया, F one into F two.
F one into F one, जिससे हमें सेकंड जनरेशन मिली। तो यहाँ पे एफ वन जो है टॉल कैपिटल टी टी नहीं मिला, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिला, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिला, ठीक है। इस तरह से उसने दोनों को आपस में क्रॉस करवाया और देखा कि रिजल्ट क्या निकलता है। तो ये जो रिजल्ट है उसको बोलेंगे सेकंड जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन समझ में आया, अब यहाँ पे सेकंड जनरेशन की बात हो रही है। तो सेकंड जनरेशन में उसमें जो रिजल्ट उससे मिला वो मिक्स्ड रिजल्ट मिला, यानी कि कुछ प्लांट टॉल भी मिले और कुछ प्लांट शॉर्ट भी मिले, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। तो टॉल कैपिटल टी टी जो है वो तो टॉल होगा और कैपिटल टी और स्मॉल टी वाले प्लांट भी टॉल होंगे, क्योंकि इसके अंदर कैपिटल टी आ रहा है, यानी कि डोमिनेंट एलीली आ रहा है, यानी कि जो प्लांट होगा वो टॉल ही आएगा। तो अब यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं इस डायग्राम के थ्रू। तो यहाँ पे उसने एफ वन प्रोजेनी ली, यानी कि कैपिटल टी और स्मॉल टी वाले पेरेंट्स लिए, उसको आपस में क्रॉस कराया। तो यहाँ से जो हमें गैमेट्स मिले, पेरेंट्स के गैमेट मिले, फादर के कैपिटल टी और स्मॉल टी मिले और मदर के मिले कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है। इस तरह से उसने यहाँ पे हमने यहाँ पे गैमेट्स को आइडेंटिफाई किया। इसी तरीके से आप अपने एग्जाम में भी करेंगे, तो ये इस चीज़ को ध्यान से देखना है। तो अब एफ टू जनरेशन कैसे निकालेंगे, आपको एक टेबल बनानी है जिसमें आपको ऊपर एक पेरेंट के लिखना है कैपिटल टी और स्मॉल टी, और नीचे वर्टिकली आपको कैपिटल टी स्मॉल टी दूसरे पेरेंट के लिखने हैं, ऐसे हॉरिजॉन्टली और, और जो है वर्टिकली आप बनाएंगे। तो अब स्टार्ट करेंगे उसको क्रॉस करना। तो फर्स्ट वाले ब्लॉक में आएगा कैपिटल टी और कैपिटल टी, जब हम दोनों को क्रॉस करेंगे, यानी कि जो प्लांट हमें मिलेगा वो टॉल प्लांट्स मिलेंगे, जैसे कि आपको इस फिगर में शो हो रहा है। Next capital T small T, उससे भी आपको टॉल प्लांट मिलेंगे। उसके बाद हम नीचे चलते हैं, कैपिटल टी स्मॉल टी हमें टॉल प्लांट्स मिलेंगे। स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों ही रिसेसिव हैं, तो इसका मतलब हमें शॉर्ट प्लांट मिलेंगे, जो कि हमें अभी मैंने आपको पिक्चर के थ्रू बताया कि हमारे को जो एफ टू जनरेशन है उसमें जो प्लांट मिले थे वो मिक्स्ड प्लांट मिले थे, टॉल भी मिले थे और शॉर्ट भी मिले थे। तो इस तरह से कंप्लीट सिनेरियो अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, जीनोटाइप रेशियो बताओ या फिनोटिपिक रेशियो बताओ। जीनोटिपिक रेशियो इसके अंदर होगी one ratio two ratio one, क्योंकि जीनोटाइप आपको पता होने चाहिए, capital T capital T small T small T, ये सब जीनोटिपिक रेशियो हैं। फिनोटिपिक रेशियो जो हमें दिख रहा है यानी कि टॉल वर्सेस शॉर्ट, तो टॉल वर्सेस शॉर्ट का रेशियो होगा three ratio one, three plants tall होंगे और वन प्लांट शॉर्ट होगा। जीनोटिपिक रेशियो और फिनोटिपिक रेशियो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं। अगर आपको ये समझ में आया है ये वीडियो देख के तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे कमेंट्स का आपके हमेशा वेट रहता है, ठीक है। जीनोटिपिक रेशियो जैसे कि वन जिसमें टी टी है, कैपिटल टी टी है, और दो प्लांट ऐसे हैं जिसमें कैपिटल टी और स्मॉल टी है, और वन प्लांट ऐसा है जिसमें स्मॉल टी स्मॉल टी है, यानी कि शॉर्ट प्लांट। तो इस तरह से रेशियो आप निकालेंगे। अब हम बात करते हैं एक और एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने के, जिसमें क्रॉस किया है हमने येलो कलर के और ग्रीन कलर के सीड को। तो येलो कलर जो है डोमिनेंट ट्रेट है, मैंने अभी आपको जो पिक्चर दिखाई थी उसमें, और ग्रीन कलर जो है रिसेसिव ट्रेट है। तो अब आप इसका एफ वन जनरेशन कैसे निकालेंगे अगर आपके एग्जाम में आपसे पूछा जाता है तो, तो आप इसके गैमेट्स लिखेंगे, सबसे पहले ऊपर कैपिटल वाई स्मॉल वाई, इसी तरह से vertically capital Y small Y, और आप इसको क्रॉस करना शुरू करेंगे, जैसे कि इस पिक्चर में आपको दिख रहा है। तो कैपिटल वाई कैपिटल वाई जो है येलो कलर का सीड होगा, कैपिटल वाई स्मॉल वाई भी येलो कलर का सीड होगा, क्योंकि कैपिटल वाई जो है डोमिनेंट ट्रेट है। जो रिसेसिव ट्रेट है वो कब अपना शो करेगा, जब दोनों एलीली ही स्मॉल लेटर के होंगे, स्मॉल वाई स्मॉल वाई, तभी ग्रीन कलर का प्लांट हमारे पास आएगा, ग्रीन कलर के सीड आएंगे। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, अगर आपको समझ में आ रही है कुछ भी, आपको इसके अंदर आपको फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो समझ में आ रही है, तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसका जीनोटिपिक रेशियो क्या होगा और फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा। Genotype capital Y capital Y small Y small Y, ये सब जीनोटिपिक होते हैं। फिनोटिपिक मैंने आपको बताया जो हमें नज़र आ रहे हैं, यानी कि फिजिकली जो हमें दिख रहे हैं कि ग्रीन कलर के कितने हैं और येलो कलर के कितने सीड्स हैं। तो इस तरह से आप प्लीज़ रेशियो जो है इसकी कमेंट करके मुझे बताएं, ताकि मुझे लगे कि आपको भी कुछ समझ में आ रहा है। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं डाई हाइब्रिड। डाई हाइब्रिड का मतलब है कि जब हम दो ट्रेट्स एक साथ लेते हैं, यानी कि हमने दो ट्रेट लिए, शेप और सीड कलर लिया पी का, तो यहाँ पे हमने डोमिनेंट ट्रेट लिया राउंड और येलो, तो capital R capital R capital Y capital Y, और एक जो रिसेसिव ट्रेट लिया रिंकल्ड और ग्रीन, तो small R small R small Y small Y. तो इस जीनोटाइप से हमें जो गैमेट्स मिले, आपको पता है हम क्या करते हैं जब भी हम एफ वन जनरेशन निकालते हैं तो हम गैमेट्स को आइडेंटिफाई करते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया है। तो गैमेट्स हमें यहाँ से मिले कैपिटल आर कैपिटल वाई, ठीक है, और रिसेसिव ट्रेट वाले मिले स्मॉल आर स्मॉल वाई। ठीक है, तो अब हम इसको क्रॉस करेंगे, इसकी एफ वन जनरेशन निकालेंगे जैसा मैंने आपको बताया, और यहाँ से हम आ, हमें क्या रिजल्ट मिलेगा, जितने भी प्लांट्स हैं वो सारे राउंड हैं और येलो हैं, यानी कि जो डोमिनेंट करेक्टर्स हैं वो सब एक्सप्रेस करेंगे, सारे प्लांट राउंड कलर की शेप में होंगे और येलो कलर उनका सीड का कलर होगा, यानी कि इसका जो जीनोटाइप होगा वो होगा capital R small R capital Y small Y. अब हम एफ टू जनरेशन निकालते हैं। एफ टू जनरेशन निकालने के लिए हम ऊपर गैमेट्स लिख देंगे और यहाँ पे वर्टिकली भी गैमेट्स लिख देंगे और हॉरिजॉन्टली भी गैमेट्स लिख देंगे, जैसे कि आपको दिख रहा है। तो सबसे पहले अब इसका क्रॉस करना शुरू करते हैं, capital Y capital Y capital R capital R capital Y small Y capital R capital R. तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें जो जितने भी हमारे पास जो आ रहे हैं उन सब में डोमिनेंट करेक्टर शो हो रहा है, यानी कि कैपिटल वाई और कैपिटल आर हर किसी में आ रहा है। तो जितने भी यहाँ पे हमारे पास ऑफ स्प्रिंग प्लांट होंगे, चाइल्ड प्लांट होंगे, वो सब येलो कलर के होंगे और राउंड शेप में होंगे। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया। अब हम नेक्स्ट रो इसकी लिखना स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट रो में हमारे पास स्मॉल वाई कैपिटल आर है और कैपिटल वाई और कैपिटल आर है। तो इस तरह से अगर आप सेकंड वाला देखेंगे तो उसमें स्मॉल वाई स्मॉल वाई आ रहा है दोनों में, तो यानी कि रिसेसिव शो होगा, यानी कि वो ग्रीन कलर का होगा और राउंड शेप में होगा। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे अगर आप देखें लास्ट वाला स्मॉल वाई स्मॉल वाई आ रहा है और कैपिटल आर स्मॉल आर आ रहा है, तो यहाँ पे भी स्मॉल वाई स्मॉल वाई दोनों रिसेसिव हैं, तो रिसेसिव ट्रेट यहाँ पर शो होगा, यानी कि वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से जब हम थर्ड वाली रो को करेंगे तो यहाँ पे हमें देखो आप थर्ड वाला देखो, capital Y capital Y small R small R, तो स्मॉल आर स्मॉल आर मतलब वो रिंकल्ड शेप में होगा, लेकिन डोमिनेंट येलो कलर का होगा। तो इस तरह से आप पूरी टेबल बनाएंगे और अगर वहाँ पे कैपिटल वाले लेटर्स आ रहे हैं तो वो डोमिनेंट करेक्टर को शो करेंगे, लेकिन अगर दोनों ही ट्रेट्स जो है, दोनों ही एलीली रिसेसिव है तो वो रिसेसिव वाले ट्रेट को शो करेगी। तो अब इस पे क्वेश्चन कैसे आता है, इस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने राउंड और येलो कलर के आपके पास प्लांट्स आए, कितने रिंकल्ड और ग्रीन कलर के प्लांट्स आए। तो यहाँ पे आप बेसिकली क्या करोगे, काउंट करोगे सिंपल। टोटल आपके पास जो पेरेंट्स चाइल्ड आए हैं वो सिक्सटीन आए हैं, तो nine out of sixteen is yellow and round colour plants, ठीक है। उसके बाद थ्री आउट ऑफ सिक्सटीन आप काउंट भी कर सकते हैं, सिक्सटीन में से जो थ्री हैं वो ग्रीन कलर के हैं और राउंड उनकी शेप है। इसी तरह से थ्री जो हैं येलो कलर के हैं और रिंकल्ड हो चुके हैं। उसके बाद वन सिर्फ एक ही है जो ग्रीन और रिंकल्ड है। सो यहाँ पे फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी है और समझ में अगर आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये जो टॉपिक है वो अगर आपको अच्छे से समझ में आया अपने फ्रेंड से किसके साथ ज़रूर शेयर किए कीजिए। और आप ऐसी ही वीडियो के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, और लाइक ज़रूर कीजिए। So friends till then bye bye, take care. Hello students, तो Heredity and Evolution वाला जो चैप्टर है उसमें इवोल्यूशन टॉपिक तो आपका कट हो गया है, लेकिन जो Heredity टॉपिक है उसमें जो मेंडल्स का लॉ है, law of inheritance of trait, most important है। और ये जो है एग्जाम हमेशा, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आते हैं। सो इसका जो ये इनहेरिटेंस ऑफ ट्रेट्स है उसको हम पढ़ेंगे कि ट्रेट्स मतलब बेसिकली होता है करेक्टर्स, कि।